नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको मूंग की दाल से मिलने वाले कुछ फ़ायदों के बारे में बताएंगे। दालों को प्रोटीन का स्रोत माना जाता है, उन्हीं में से एक है मूंग की दाल। इनमें विटामिन ए, बी, सी और ई पाया जाता है, जो शरीर को पूर्णतः स्वस्थ रखने का काम करते हैं। इसके अलावा इसमें potassium, iron, calcium, copper, riboflavin भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको विस्तार से बताते हैं इससे जुड़े कुछ स्वास्थ्य लाभ के बारे में। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, अगर आप अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो इस स्थिति में आप मूंग की दाल का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें कैलोरी बहुत कम मात्रा में पाई जाती है। इसके साथ ही मूंग दाल का पानी पीने से भूख भी नहीं लगती है। भूख ना लगने से आप ओवर ईटिंग नहीं करते हैं और वज़न नहीं बढ़ पाता है। दोस्तों, अगर आपको कब्ज़ या फिर कॉन्स्टिपेशन की समस्या है तो ऐसी स्थिति में आप मूंग की दाल से बनी खिचड़ी का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि इससे पेट सही रहता है और कॉन्स्टिपेशन की समस्या भी दूर हो जाती है। मूंग को हल्का गर्म करके पीस लीजिए, फिर इस पाउडर में कुछ मात्रा में पानी मिलाकर लेप पूरे शरीर पर लगाइए। अगर आपको बहुत अधिक पसीना आने की शिकायत है तो इस लेप से वह बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। अगर आपको दाद, खाज या फिर खुजली की समस्या हो गई है तो मूंग की दाल को छिलके सहित पीस लीजिए। इस लेप को प्रभावित जगह पर लगाने से बहुत जल्दी फ़ायदा होता है। वहीं मूंग की दाल खाने से शरीर को अतिरिक्त ताकत भी मिलती है। मूंग के आटे का हलवा भी शक्तिवर्धक होता है। सर्दियों में इसे खाने से शरीर में गर्मी आती है। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।